बहुत बहुत धन्यवाद मैं सही बताओं तो मुझे इतने लोगों के बीच में ही पढ़ना था क्योंकि मुझे पता है दादा ने अभी जैसे कहा कि अब जितने बच्चे हैं सब प्रभुष्रोता बच्चे हैं या मैं यूँ कह सकती हूँ कि कभी कभी बच्चे हुए हैं तो सुनिएगा मैं कुछ दिर के लिए अपने मंच को बिलकुल आयो ध्या मैं कर दूँगे और आपका सहयोग चाहूँगे ध्यान दिजाएगा कि एक पल में हजारों सदी काट दी मैं एक भारतिय नारी एक सत्यूर मिला की बात करते हूँ चारपंतियों में सुनिएगा कि एक पल में हजारों सदी काट दी भाग्य के लेख की त्रासदी काट दी भाग्य के लेख की कि आप माना ना माना मगर सत्य है आप माना ना माना मगर सत्य है आपके प्रेम में जिन्दगी काट दी और वहीं दूसरी तरफ ब्रात प्रेम की एक परिभाषा मैं कहूंगी अदुईतिय परिभाषा जो आज तक दोराई नहीं कहीं वहां तक ले चलती हूं भाग्वान भारत तक ले चलती हूं लोभ अन्याय को मार कर आ गए के ताज जिस शीश खा तिर चुनामा तुने वो चरण पाद का धार कर आ गए वो बहुत अच्छे भई वाँ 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 बहुत अच्छे वड़े वाँ भी बापा वो चरण पाद का धार कर आगए मेरी माताएं बहनें बैठी हैं मैं इसे अनुरोद करूंगी कि आप समर्थन नहीं करेंगे तो अच्छा नहीं लगेगा हाँ तो था के तालियों बजना सकते हैं अच्छा लगेगा मुझे वस मेरे लिए बजा दीजे एक बार बजा दीजे मैं खुश हो जाओंगी हमारे सर से जो सारी बलाएं टाल देती है हमारे सर से जो सारी बलाएं टाल देती है बतौरे परवरिश खत्रे में खुद को डाल देती है हमारे सर से जो सारी बलाएं डाल देती है बतौरे परवरिश खत्रे में खुद को डाल देती है कि खुदा को भी दिया जाये नहीं दरजा कभी उसका जो अपनी कोख में नौमा बच्चे पाल देती है जो अपनी कोख में नौमा बच्चे पाल देती है कि घुप अंधेरे में रोशनी मागे घुप अंधेरे में रोशनी मागे कि जब भी मांगी तेरी खुशी मांगे कि जिन्दगी भर का साथ कब मांगा साथ भर की ही जिन्दगी मांगे साथ भर की ही जिन्दगी मांगे साथ भर की ही जिन्दगी मांगे के जीव के पांखुरी है ना पांख है प्यारे मानों क्या है इंसान क्या है जीव क्या है आपके बीच रखती हूं के देह तरुवर की शाख है प्यारे देह तरुवर की शाख है प्यारे पांखुरी है ना पांख है प्यारे पांखुरी है ना पांख है प्यारे कि जाने किस तीर का निशाना हो जाने किस तीर का निशाना हो जीव मचली की आँख है प्यारे जीव मचली की आँख है प्यारे कि हमारे सर से अपने गा कि मंजिल का एहसास अनूठा ले जाते मंजिल का एहसास अनूठा ले जाते सच्चे सपनों को कर जूठा ले जाते कि दुनिया से हर पल चौकन ने थे वरना जाने कितने द्रोण अंगुठा ले जाते यकीनन इश्ख है यकीनन इश्ख है पर कश्मकस भी कभी वो भी तो अन्दाजे पर आए यकीनन इश्ख है पर कश्मकस भी कभी वो भी तो अन्दाजे पर आए कि बिछा रखी है पल के देहरी पर है मुस्तक्बिल तो दर्वाजे पर आए और एक गीत रखूंगी फिर अपना अस्थान लोंगी क्योंकि मुझे समय की बड़ी परवा है जी बिल्कुर चार पंतियां खेर मैं किसी के विपक्ष में नहीं लिखती मैं सब के पक्ष में ही लिखती हूं लेकिन जहां नारियों पर इतने तंज किये जाते हैं कि ये ऐसा करती हैं ये मारती है पीडती है और क्या है पोच्छा लगवाती हैं तो जहीं नारी का एक दूसरा रूबी मैं उनको दिखाना चाहती हूं कि शिकायत भी तेरी शिकायत भी तेरी इबादत भी तेरी शिकायत भी तेरी अबादत भी तेरी मैं खुद कर रही हूँ वकालत भी तेरी मेरे हक में हो फैसला भी तो कैसे मेरे हक में हो फैसला भी तो कैसे मुकदमा भी तेरा अदालत भी तेरी मुकदमा भी तेरा अदालत भी तेरी के भाव निर्दंद हो गए हूँगे सुप्त मकरंद हो गए हूँगे क्यों फेक करके दुशाला यादों की वो भी स्वक्षंद हो गए हूँगे वो भी स्वक्षंद हो गए हूँगे मेरा मानना है कि प्रेम प्रदर्शन है प्रेम दर्शन है तो मैं आपको चार पंक्तियां और सुनाती हूँँगा कि प्रेम पढ़ना तो प्रान पढ़ लेना नैन अरजुन के बान पढ़ लेना चुपियों में भी शोर पागे मेरे मन का पुरान पढ़ लेना और एक गीत की भूमी का मैं बस इतना ही कहूंगे के इश्क नहीं था तब तक जिन्दा दिल थे हम फूलों की खुश्बू होटों की लाली थे के इश्क नहीं था तब तक जिन्दा दिल थे हम फूलों की खुश्बू होटों की लाली थे सहरा सहरा कहने वाले क्या जाने हम भी पिछले सावन की हरियाली थे और एक गीत आपके बीच रखूंगे कि सपनों को दे कर कलप वास तुम ले गए नेनों की उजास नीदे योड़ी उड़ी सी हैं जोडते हैं उजले का पास नीदें योड़ी उड़ी सी हैं जोड़ते हैं उजले का पास के छज़े पर फेख दिये हमने हमने छज़े पर फेख दिये तिरी आदों के पैमाने भी तुम गए तुम्हारे साथ गई वो मंद मंद मुसकाने भी वैसे गीत ऐसे नहीं सुनते हैं के तुम इंद्र धनुष्दो पहरी के मर भूमी पर पड़ती भुहार देहरी पर छित जिस सरीख है तुम जितना चाहूं बस लो निहार के ये जीवन खर्च दिया तुम पे ये जीवन खर्च दिया कुछ जाने कुछ अन जाने भी तुम गए तुम्हारे साथ गई वो मंद मंद मुसकाने भी तुम गए हाँ तुम गए एक दो मुक तक मैं राजेश भया के पसंद का भी सुना दूँ कि कल से जीवन गीत पुरा ओकिन वन ना नहीं पढ़ा हो यह तूरा जेश को क्यों बीच में ले आ रहे हैं तू अपना गीत पर राजेश अ खररे के चप्रम के चकरम में दो मुक तक मैं भएया के मन का भी पढ़ूंगी क्यों न लाओं भई बीच में मेरे भईया हैं बड बहार होशन फिजा जाम बुरा लगता है किसी के साथ तेरा नाम बुरा लगता है ये तो सच है तेरा आगाज खुब सूरत है ये तो सच है तेरा आगाज खुब सूरत है ए मोहबत तेरा अंजाम बुरा लगता है